Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं integration exercise 7.9 का question number 19 देखते हैं क्या है evaluate the following definite integral यहाँ पे definite integral का question दे रिखा है limit है 0 to 2 function है 6x plus 3 by x square plus 4 इसको आपको integrate करना है कैसे करेंगे देखो द्यान से, limit हमारे पास क्या है 0 से 2 6x plus 3 by x square plus 4 dx अब देखो बच्चो अगर इसका differentiation उपर प्रेजेंट होता तो इसको directly t put करके कर लेते अब इसका differentiation भी उपर प्रेजेंट नहीं है उपर linear form है निचे quadratic करना क्या है बस simple सा काम होता है दुन्नों को अलग अलग कर दो क्या हो गया वही 0 से 2 6x by x square plus 4 और प्लस में integration 0 से 2 3 by x square plus 4 दुन्नों को क्या कर दिया हमने separate कर लिए अब दुन्नों को असानी से हम integrate कर सकते हैं इस वाले में आ जो put x square plus 4 is equal to t x square का क्या हो गया 2x dx is equal to dt आ गया या नहीं अब 6 को क्या लिख सकता हूं मैं 2 multiply 3 लिख सकता हूं या 3 multiply 2 ऐसा ही तो लिखा जा सकता है तो 2x dx तो मेरा क्या बन गया dt यहाँ पर क्या बच गया 3 तो क्या आ गया यहाँ पर ध्यान से देख लो 0 से limit यहाँ पर put करेंगे हम 2 तक और बाहर आ गया 3 और यह हो गया dt by t 3 फिल प्लस में यहाँ पर 3 integration dx by x square प्लस 4 integration 0 से 2 dx by x square प्लस 4 को क्या लिख सकता हूं 2 का square लिख सकता हूं या नि यह समझ में आ गया होगा न बच्चो 6 को 3 इंटू 2x dx लिख सकते हैं या नि 6x को 3 इंटू 2x dx 2x dx की जंगे तो dt आ गया 3 हमारा extra बच गया 3 बाहर लिख दिया हमने और x square प्लस 4 को हमने क्या मानना था नीचे तो यह आ गया अब यहां पर आ जाओ इसमें मत्पुट करना x square प्लस 4 को t इस इसमें मानना था हमने इसका integration क्या हो गया 3 इंटू log t और limit कहां से कहां तक 0 से 2 प्लस में 3 यह किसका formula बन रहा है 10 inverse वाले का तो क्या हो गया यहां पर क्या होता है यह 1 by a मतलब 1 by 2 10 inverse x by a x by 2 और लिमिट कहां से कहां तक 0 से 2 तक अब पुट कर लो limit t की जंगा पहले हम function पुट करेंगे 3 into log x square प्लस 4 लिमिट 0 से 2 फिर प्लस में 3 by 2 10 inverse x by 2 लिमिट 0 से 2 पुट कर दी सारी लिमिट हमने आप देखो आजो पहले अपर लिमिट फिर माइनस में lower लिमिट तो क्या आ जाएग यहां पे 3 log of पहले अपर लिमिट पुट करेंगे 2 का square क्या हो जाएगा 4 2 का square 4 प्लस 4 क्या हो गया यहां पे 8 तो यह आ गया मेरे पास log 8 फिर माइनस में क्या करेंगे यहां पे पहले अपर लिमिट पुट कर लो प्लस में 3 by 2 10 inverse यहां पे 2 by 2 करेंगे तो क्या हो गया 1 फिर minus में lower limit यहाँ 0 put करो बच्चो तो क्या हो गया 3 into log यहाँ 0 put करें 0 का square 0 plus 4 log 4 यहाँ पे plus में 3 by 2 multiply यहाँ पे 10 inverse 0 put करेंगे यह क्या हो जाएगा हमारा 10 inverse 0 simplify करो यह क्या आगया मिर पास 3 log 8 plus में 3 by 2 10 inverse 1 क्या होता है 10 pi by 4 पे minus में 3 log 4 और यह सारा क्या हो जाएगा 10 inverse 0 0 हो जाएगा तो यह आगया मेरा 0 छोड़ दो इसको इसको और इसको देखो यह 3 log 8 है यह minus का 3 log 4 है तो इसको क्या लिख सकता हूँ 3 log of 8 by 4 log m by n लग जया यहाँ पे ठीक है 3 log 2 plus में 3 pi by 4 2 जा 8 यह answer आ गया clear question समझ में आ गया होगा कुछ नहीं किया है पहले upper limit 2 2 put कर दी sum में फिर minus में lower limit put कर दी यहाँ पे minus ही आएगा वही minus जाके यह तो 0 हो गया वैसे भी कोई दिक्कत की बात नहीं है तो फिर हमने 0 put कर दी x की जगा तो यह आ गया इनको simplify कर दिया answer आ गया आपके पास कोई दिक्कत नहीं होनी चीए कोई भी problem नहीं है question में सिंपल सा question था कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछिए और वाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिए thank you students for watching next classes वीडियो